विरोध का चुनावी टूल किट।
और अब वक्त है नफरत वाली चुनावी टूल किट का विश्लेषण करने का। मैं एक एक करके आपको हर पॉइंट को गिनाता हूं। tauqeer raza मुस्लिम धर्मगुरु है। जिस दिन मेरा नौजवान मेरे कंट्रोल से बाहर आ गया, हिंदुओं को हिंदुस्तान में पनाह नहीं मिलेगी। और नतीजा इसका यह हुआ कि tauqeer raza आज Congress पार्टी में शामिल हो गए हैं। यह इसका रिजल्ट है। हिंदुओं को हिंदुस्तान में जगह नहीं मिलेगी, tauqeer raza Congress पार्टी में शामिल। मैं बढ़ता हूं आगे। अगला नाम इसमें, इस कड़ी में नाहिद हसन का है। एस पी ने विधानसभा का टिकट दिया, विवाद हुआ तो नाहिद की बहन को टिकट दिया गया। आ, ये हमारे सामने स्पष्ट है। अगला मैं बढ़ता हूं आगे। महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री, यूपी की सत्ता से BJP को बाहर भगाना है। उन्नीस सौ सैंतालीस से भी ये बड़ी आजादी होगी। यानी जब मारकाट हुई थी, जब सैंतालीस के अंदर पाकिस्तान हिंदुस्तान बना था, ये उस तरह की जंग देख रही है इस पूरी लड़ाई को। तो आप सोचिए मानसिकता क्या है, माइंडसेट क्या है। मैं सिर्फ माइंडसेट की बात कर रहा हूं इधर कि उन्नीस सौ सैंतालीस से ज्यादा, अंग्रेजों के राज से ज्यादा खतरनाक इनको yogi adityanath और नरेंद्र मोदी का राज उत्तर प्रदेश में दिखाई देता है। इनका माइंडसेट क्या है, क्रोनोलॉजी को आप समझिए। tauqeer raza को आपने सुना, नाहिद हसन के क्या कारनामे हैं वो भी आपने सुने। नाना पटोले, ये महाराष्ट्र Congress के अध्यक्ष है, छोटे मोटे नेता नहीं है, बहुत बड़े नेता है, बहुत बड़े नेता है। मैं मोदी को मार सकता हूं, गाली भी दे सकता हूं। जब विवाद बढ़ा तो बोला कि मैं मोदी नाम के गुंडे की बात कर रहा था, जबकि इनके इलाके में कोई मोदी नाम का गुंडा है ही नहीं। तो कुल मिलाकर आप सोचिए माइंडसेट क्या है। मेरे साथ बात करने के लिए आज कौन कौन जुड़ रहा है। Sambit Patra है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हैं। अजीज खान है मेरे साथ इस चर्चा में। tauqeer raza जो Congress में शामिल हुए हैं मौलाना, वो मेरे साथ इस चर्चा में जुड़ेंगे। Congress के प्रवक्ता अभय दुबे को आना था लेकिन एंड मोमेंट पे वो ज्वाइन नहीं करे हैं। मेरे साथ इस चर्चा में शादाब चौहान है, नेता पीस पार्टी के, उनका अभिनंदन है। तमाम लोगों का स्वागत है। मैं सबसे पहला सवाल Sambit Patra मैं आपसे पूछता हूं, क्या आपको लगता है ये जो नफरत वाली सियासत है जिस पर आज आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, क्या आपको लगता है ये नफरत वाली सियासत दो तरफा है? क्योंकि आरोप आपकी पार्टी पे भी लगा दिया जाता है कि आप हिंदुओं की बात कर देते हैं तो दूसरी तरफ से मुसलमानों की बात क्यों नहीं हो जाएगी?
देखिए अमीश भाई, पहले तो मुझे आश्चर्य हो रहा है कि ये Congress पार्टी के प्रवक्ता भाग क्यों गए? जब उनको आना था तो अभी नदारत क्यों है? और मैं पाँच बजे से देख रहा हूं, जब से डिबेट आरंभ होता है इस विषय में कोई भी Congress का आधिकारिक प्रवक्ता डिबेट करने नहीं आ रहा है, क्योंकि जानते हैं कि रजा खान को, tauqeer raza khan को पार्टी में तो ले लिया है, उनका समर्थन तो ले लिया है, मगर डिफेंड नहीं कर सकते हैं जिस प्रकार की बातें तौ, tauqeer raza khan ने बोला है। हिंदुस्तान का नक्शा बदल देंगे, हिंदुओं को इस देश से भगा के रहेंगे अगर हम कानून अपने हाथ में लेते हैं, हिंदुस्तान से हिंदू पलायन कर जाएगा। ये सब बोलने के बाद Congress वाले उसको डिफेंड करने की इस मुंह से आते, इसलिए वो भाग गए हैं। दूसरी बात है, ये जो इक्विवेलेंस लाने की कोशिश की जा रही है कि हिंदू भी तो ऐसे हैं तो मुसलमानों ने बोल दिया, बड़ी कमाल की बात है, हम यहाँ किसी को डिफेंड नहीं करते हैं। अगर किसी हिंदू ने कुछ अनुचित बोला होगा, और बोला भी है कई जगहों पे, तो याद करिए न्यूयॉर्क टाइम्स से लेके वॉशिंगटन पोस्ट तक पूरे विश्व में भूकंप आ जाता है कि हाय हाय हिंदुओं ने क्या कर दिया, हिंदू आतंकवाद, हिंदू फलाना, हिंदू डिकड़ा, सब शुरू हो जाता है। कांग्रेसी जाके पाकिस्तान तक में रोना शुरू कर देते हैं, मोदी को हटाओ, हिंदू आतंकवाद आ गया है। मगर जब tauqeer raza khan जैसे इस प्रकार की बदजुबानी करते हैं, याद करिए उन्होंने क्या कहा था सी ए ए के समय, हम तो अल्लाह वाले हैं, अगर हमारे बस में आ जाए तो हम तो खून की नदियां बहा देंगे, खून की नदियां। और हम बड़े कन्वीनियंटली चुप रहते हैं, कहीं भूकंप नहीं आता है, किसी अखबार में भी ये छपता नहीं है कभी ये डिबेट। आज तो हम लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया, ये विषय डिबेट का बन गया, वरना ये तो सात फरवरी का वीडियो है। सात फरवरी से अभी तक सब चुप बैठे हुए थे, क्योंकि ये टेकन फॉर ग्रांटेड हो गया है कि ये तो बताएंगे, ये खान साहब तो ऐसा ही बोलेंगे। केवल खान साहब ही नहीं, एक बहुत बड़ी फहरिस्त है, नाहिद हसन, इमरान मसूद, ये सारे लोग ऐसा ही बोलेंगे। और और जब ये कहते हैं कि कैराना से पलायन करना पड़ेगा, हिंदुओं के दुकान से आप सामान मत खरीदो, तो ये एक न्यू नॉर्मल है, इसमें कोई बुराई नहीं है। ये जो तुष्टिकरण वाले हैं, ये जो रेडिकल सिंडिकेट है,
लेकिन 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 देखिए, मैं तो मैं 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 नहीं नहीं ये कोई नॉर्मल नहीं है, it is not normal, ये गलत है और मैं गलत को गलत कहता हूं। लेकिन आपकी तरफ से yogi adityanath का जब मैं साक्षात्कार करता हूं तो वो कहते हैं Amish Devgan जी आप क्या बात कर रहे हैं, आप जाति की बात कर रहे हैं, ये लड़ाई तो अब अस्सी बीस की हो चुकी है। तो अस्सी बीस से मतलब मैं क्या समझूं, समझाइए मेरे व्यूअर्स को।
तो आ, तो आपने तो बड़ा गलत समझ लिया अमीश भाई। वैसे तो आपको वो सवाल तुरंत योगी जी से कर लेना चाहिए था, वो आपको जवाब भी देते, मगर मैं आपको बताता हूं, अस्सी बीस से yogi adityanath जी ने कोई रिलीजियस डिवाइड नहीं किया। अमूमन किसी भी समाज में अस्सी प्रतिशत लोग वो होते हैं जो कानून निष्ठ होते हैं, जो कानून के अनुसार कानून के बिछाए प्रशस्त मार्ग पर चलते हैं, और पंद्रह से बीस प्रतिशत लोग ऐसे भी होते हैं जो कानून को तोड़ना जानते हैं, कानून को चकमा देने का प्रयास करते हैं। और yogi adityanath जी ने आरंभ से ही ये दिखाया है करके कि जो कानून तोड़ेगा मैं उसको नहीं छोड़ूंगा। याद करिए, चाहे वो मुख्तार अंसारी हो, चाहे वो अतीक अहमद हो, यही मुख्तार अंसारी किस प्रकार से पंजाब में राजा बन के बैठा हुआ था, वो उत्तर प्रदेश तक नहीं आना चाहता था, व्हील चेयर में आ रहा था। योगी का खौफ था कि व्हील चेयर से उठकर चलना आरंभ कर देता है, क्यों नहीं होना चाहिए। यही वो yogi adityanath है जिन्होंने अठारह सौ करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त की है इस प्रकार की आतंकवादियों से, इस प्रकार के बीस प्रतिशत के लोग जो समाज को तोड़ने का काम करते हैं। मैं परसों एक वीडियो देख रहा था अमीश भाई, परसों उस वीडियो में एक व्यक्ति को जब पुलिस पकड़ लेती है क्योंकि वो ना हेलमेट पहना हुआ था ना ट्रैफिक के कानून को मान रहा था, तो वो कह रहा था, नहीं नहीं, मैं मैं दस सेकंड तो दीजिए, मैं समझा तो दूं अस्सी दस का, बस दस सेकंड में समझा दूंगा।
मैं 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 आऊंगा इस विषय पर।
एक व्यक्ति को पकड़ती है पुलिस और कहती है आपको चालान भरना होगा, आप ट्रैफिक नियम का उल्लंघन कर रहे थे, आपने हेलमेट भी नहीं पहना हुआ था। वो आओ देखता है ना ताओ, पुलिस को धमकाने लगता है कि रुक जा, मेरी सरकार आने दे, मेरी सरकार आने दे, फिर तुम कितना चालान काटोगा मैं काट।
मुस्लिम नौजवान को पकड़ा था पुलिस ने।
हाँ हाँ, मेरी मैं, मैं तो यहाँ पे मैं तो उस व्यक्ति के धर्म के विषय में बात ही नहीं कर रहा हूं, हम तो अच्छे लोग हैं भैया, मैं क्या जानूं उसका क्या धर्म था, वो आप वीडियो दिखा देना, मुझे नहीं पता उसका धर्म क्या था, मगर वो कह रहा था अभी तो तुमने पकड़ लिया।
मैं वीडियो निकालता हूं, वीडियो को मैं दिखा भी दूंगा
हाँ आप दिखाना, मुझे धर्म से कोई मतलब नहीं है, मगर बीस प्रतिशत ऐसे लोग जो कानून को तोड़ते हैं उनके ऊपर योगी जी भारी हैं और होना भी चाहिए।
जी। ठीक है ना, ठीक है। tauqeer raza khan, नाहिद हसन, विपक्ष ये कैसा पॉलिटिकल कॉकटेल बनाना चाहता है? अजीज खान, जिसके अंदर नाहिद हसन भी चलेगा, जो हिंदुओं के पलायन का बड़ा आरोपी है, जिसमें tauqeer raza khan भी चलेगा, जो कहता है कि जिस दिन मेरा नौजवान मेरे कंट्रोल से बाहर आ गया तो हिंदुओं को हिंदुस्तान में पनाह नहीं मिलेगी। मैं अभी अब्दुल्ला आजम का भी बयान आपको कुछ देर में सुनाऊंगा जो उन्होंने कहा है। बोलिए अजीज खान
देखिए अमीश जी, मैंने बहुत ही गंभीरता से और बहुत ही संयम से मैंने संबित पात्रा की बात सुनी है। मैं बाबा साहब का एक कोटेशन कोट करना चाहूंगा। उन्होंने लिखा था कि मुझे वो धर्म पसंद है जो स्वतंत्र स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की बात करता है। मैं कहना चाहूंगा कि जो नफरत की बीज बोने की बात चल रही है, चाहे वो tauqeer raza साहब हो, चाहे वो चिन्मयानंद हो, मैं वाकई में खंडन करता हूं और इनका मैं कंडेम करता हूं बड़े स्तर पे, क्योंकि हम जिस मुल्क में रह रहे हैं और जो samajwadi party की जो विचारधारा है कि वेद को कुरान के नजदीक लाइए और धर्म को ईमान के नजदीक लाइए, भारत को बचाना है तो अजीज इंसान को इंसान के नजदीक लाइए। संबित पात्रा जी ने, मैंने देखा tauqeer raza ने जो बोला उस पर एक बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, मैं इस्तकबाल करता हूं इनका, लेकिन इन्होंने उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया जब हाथरस में की बेटी को रात के अंधेरे में जलाया गया, लखीमपुर में किसानों को कुचला गया।
जी, आप किस बात को इक्वेट कर रहे हैं? ना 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 ना, ना एक एक सेकंड, मुझे रोकना पड़ेगा।
सुनिए ना मेरी बात, बहुत अहम बात कर रहा हूं।
हाथरस हाथरस की बेटी का tauqeer raza khan साहब की बात से क्या मतलब है?
नहीं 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 प्लीज Amish जी, बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूं, मुझे बात मौका दीजिए आप।
हाथरस की बेटी का tauqeer raza khan की बेटी से क्या मतलब है? रेप तो अलवर में भी हुआ, अलवर को लेके क्यों नहीं बोले आप लोग? रेप तो अलवर में भी हुआ, जघन्य अपराध हुआ, कवर अप करने की कोशिश नहीं।
अरे भाई आप आप मुझे बात ही नहीं रखने देंगे अमीश जी, मैं कहना चाह रहा हूं, सुनिए मेरी बात।
देखिए हाथरस हाथरस का विषय पिछले डेढ़ साल से हाथरस के विषय पर आप चर्चा कर रहे हैं, आप उस पर जब भी कोई विषय होता है हाथरस के विषय को जोड़ देते हैं। मुझे बताइए, तौसीफ रजा खान ने जो बात बोली और ना ना तौसीफ रजा खान ने तो ये बात बोली, लेकिन नाहिद हसन ने तो किया।
अरे भाई क्या बात है,
नाहिद हसन ने तो किया उसको ना, उसको आपने टिकट दे दिया, आप तो और आगे बढ़ गए ना। tauqeer raza khan तो धमका रहे हैं, Congress तो धमकाने वाले को साथ ले रही है, आप तो करने वाले को साथ ले रहे हैं।
जी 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 अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, अब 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 आपकी बात पे मैं आना चाह रहा हूं। अरे अमीश जी, अरे भाई अमीश जी, सर मुझे मौका दे दे, ये तरीका नहीं है।
आप तो अजीज खान साहब, मैं तो आपको पूरी सम्मान पूर्वक बोल रहा हूं, Congress तो धमकाने वाले को साथ ले रही है, आप करने वाले को साथ ले रहे हो, आप कारक के साथ हैं।
आप बहुत ही, हमारे नेता ने अभी आपको सर्टिफिकेट दिया है, आप बहुत ईमानदार पत्रकार हैं। सर मुझे मौका दे, सर सर सर, अरे सर मुझे मौका दे।